हत्या के आरोपों को झूठा साबित करने के लिए परिवार के दर्जनों लोग चढ़े पानी की टंकी पर। मौके पर पहुंचे एसपी सिटी सहित सीओ सिटी ने समझा बुझाकर सभी परिवारीजनों को नीचे उतारा। पूरा मामला फिरोजाबाद थाना उत्तर क्षेत्र के मोहल्ला टापा कला का बताया जा रहा है। बीते 18 जनवरी को 22 वर्ष के एक युवक अंशुल की हत्या हुई थी। अंशुल की हत्या के बाद अंशुल के भाई सत्येंद्र ने भाजपा नेता केडी जाटव को नामजद करते हुए 8 लोगों के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज कराया था, जिसके बाद पुलिस द्वारा पूरे मामले की जांच की जा रही थी। इस पूरे मामले में जिन लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज थे, उन लोगों के परिजनों ने आज सुबह मोहल्ला टापा कला स्थित पानी की टंकी के ऊपर चढ़कर पुलिस प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी करने लगे। टंकी पर चढ़ने वालों में पुरुष सहित महिलाएं भी शामिल थीं और महिलाओं के हाथों में छोटे छोटे बच्चे भी दिखाई दे रहे थे। पानी की टंकी पर चढ़ने वाले परिजनों का आरोप है कि हमारे लड़कों को झूठे आरोपों में फंसाया जा रहा है, हमारे बच्चे पूरी तरह निर्दोष हैं। मौके पर पहुंचे एसपी सिटी सर्वेश कुमार मिश्र ने परिवार के लोगों को समझा बुझाकर पानी की टंकी से नीचे उतरवाया और आश्वासन दिया कि पुलिस द्वारा निष्पक्ष जांच की जा रही है, जो दोषी होगा कार्यवाही उसी के ऊपर की जाएगी।
हमीर सिंह बौद्ध। मेरे दो बच्चे नीति ज्ञान रत्न जो शिक्षक है उसको और उससे छोटे को शील ज्ञान रत्न को 3 से 2 के अंतर्गत जो नामित कर दिया है। ठीक है, चलो नाम दर्ज कर दिया तो हमारा पुलिस प्रशासन का यानी कानून के इतने लंबे हाथ होते हैं और सब लोगों को आस्था है, नामित करने से कोई दोषी करार नहीं माना जाता है। बावजूद जो है मतलब हमको जो है दोषी मानते हुए हमारे घर पे दबिशें दी जा रही हैं और ये कहा जा रहा है कि साहब अपने बच्चों को कोर्ट में सरेंडर कर दो। इसका मतलब हम दोषी साबित है गए। आपने कोई जांच नहीं की। हम जो है कप्तान साहब के पास गए, कप्तान साहब से निवेदन किया था कि आप जो है गहन निष्पक्ष जाँच करा लो। उसके बाद में फिर जो है अगर हमारे बच्चा दोषी है तो हम संग जेल जाएंगे। हमने इनको प्रॉमिस किया। सिटी मजिस्ट्रेट के पास गए, सॉरी सीओ सिटी के पास, और जो है तमाम आला अधिकारियों से मिले, यही गुहार करते रहे साहब कि हमारे बच्चे निर्दोष हैं, हमारे बच्चों को आप बचाइए। तो आश्वासन भी देते रहे कि नहीं साहब दोषों
आज आपका परिवार सहित सुना गया कि टंकी पे चढ़ गए,
टंकी पे चढ़े परिवार के नहीं बोले, और जो उधर जो है 6 आदमी नामित हैं हमारे दो बच्चों के अलावा, उनके परिवार वाले चढ़े। इसलिए चढ़े कि आप मरता क्या नहीं करता है, दो जुल्म करने वाले से जुल्म सहने वाला ज़्यादा दोषी होता है। हम अगर हम जुल्म हमने सह लिया तो हम जो है हमारे खिलाफ जिसने जुल्म किया है बात से ज़्यादा हम ज़्यादा अपराधी हैं, इसलिए हम जुल्म नहीं सहेंगे। हमारा परिवार मर रहा है तो हम मरवे के लिए तैयार हैं। हम ये कह रहे हैं कि हमारे क्लू पे आप काम करिए। हमने जो उनको एविडेंस दे रहा है, एक जो ऑडियो वीडियो है, हम ये चाहते हैं कि एक ऑडियो वीडियो है उस लड़के की आप सुन लीजिए, सीडी बनवाए के हम दे रहे हैं उच्चाधिकारियों को, और उस सीडी के माध्यम से आपको पता चल जाएगा।
तो अब आप क्या चाहते हैं? ये सबूत
के माध्यम से आपको ये पता चल जाएगा कि लड़के ने आत्महत्या की है। ठीक है, जब आत्महत्या की है, आत्महत्या करने के बाद में जब उनको पता चला कि लड़का ये मर गया तो उन्होंने जो है षड्यंत्र बनाया। क्या बनाया? कह रहे कि ये तो मर ही गया है, चलो जो है यहाँ डारे दे रहा है। और डारवे के बाद में फिर उन्होंने जो है जहाँ फांसी का फंदा लगाया था, फांसी का फंदा, वहाँ पर जो है उन्होंने मांस काट दिया। जैसे यहाँ पर स्पॉट जरूर होगा फांसी के फंदे का, तो वहाँ से मांस काट दिया और भी शरीर उसका छित विछित कर दिया। ऐसा लोगों को मतलब लगा कि हाँ आत्महत्या कर दी है। और उस सबको इस तरह से मतलब रखा गया, पेश किया गया कि जैसे उसे सजाया जाता है। कान में लीड, हाथ में मोबाइल का कवर, एक पैर में चप्पल। तो जो कोई बैरी जो है ऐसे रखेगा, यानी घर का ही आदमी इस तरह से रख सकता है।
क्या चाहते हैं अब आप ये बताइए।
हम ये चाहते हैं कि इस ऑडियो वीडियो के माध्यम से पुलिस प्रशासन इसकी जांच करे और दोषियों को अविलंब पकड़े और निर्दोषों को छोड़े। और जो FIR हमारे खिलाफ जो झूठी लिखी गई है।
देखिए, थाना उत्तर क्षेत्र में टापा कला में एक पानी की टंकी है, उस पर कुछ लोग जो है आज पानी की टंकी चढ़ गए थे। प्रकरण यह है कि 19 जनवरी को एक मर्डर हुआ था, जिसमें एक मुकदमा पंजीकृत था, जिसमें इनके कुछ लोग उसमें नामजद अभियुक्त हैं। उन्हें नामजद अभियुक्तों पर पुलिस क्या कहते हैं उनकी तलाश कर रही थी, पूछताछ कर रही थी। उसी पर प्रेशर बनाने के लिए, ये अनुचित दबाव बनाने के लिए आज ये इस पर चढ़ गए थे। हम लोग ऊपर टंकी पर गए थे और इनसे बातचीत की, इन्होंने आश्वस्त किया कि किसी निर्दोष पर कोई कार्रवाई नहीं होगी, किंतु जो दोषी हैं उन पर अवश्य कार्रवाई हो।